स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel fantasy legend Akhada में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे स्टॉकहोम और अल्बाई जल्मी सीएफ के बीच में होने वाले आज के ECS Sweden T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों ईसीएस टी टेन का मैच नंबर सातवां खेला जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आप लोग को मैं पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा, हर एक प्लेयर के बारे में बताऊंगा दोस्तों, ठीक है, किसको पिक करना है और किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल पे मेरे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि दोस्तों सारे वीडियो आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे चैनल पे सारे वीडियो रेगुलरली आते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो दोस्तों तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। टेलीग्राम का लिंक दोस्तों डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट सेक्शन में मैं टेलीग्राम का लिंक दे दिया हूँ। और काफ़ी अच्छा जा रहा है हमारा टी टेन इस बार, और दोस्तों अच्छा करेंगे। और लास्ट मैच में देख सकते हो एक प्लेयर की वजह से हमारा ग्रैंड लीग चुका था, वरना दोस्तों हम लोग रैंक वन में रहते, सिर्फ एम हुसैन को हम लोग नहीं लिए। तो देख सकते हो है ना, बहुत सारे अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाते हैं दोस्तों टेलीग्राम को। तो टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर सकते हो। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं मैच के बारे में। तो मैच नंबर सातवां इस E C S Sweden T ten का खेला जाएगा एस टी ओ और ए एल जेड के बीच में, ठीक है। ढाई बजे मैच स्टार्ट होगा दोस्तों। वेदर की बात करें तो रेन के चांस यहाँ पे नहीं है। वेन्यू रहेगा मरसता क्रिकेट क्लब स्टॉकहोम का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सर्विस आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल पाँच मैच यहाँ खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट ने तीन मैच, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने दो मैच विन किया है। एवरेज स्कोर की बात करें तो हंड्रेड से एक सौ बीस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं टीम एस टी ओ के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करने चाहिए अभिषेक माथुर और उनके साथ शिवा आरसी, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली ये दोनों ओपन करने चाहिए, ठीक है। फाइनल तो नहीं है, फाइनल लाइनअप तो मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे ही दूंगा, लेकिन दोस्तों अभी के लिए प्रोबेबल अभिषेक माथुर आ सकते हैं। अभिषेक माथुर का देख सकते हैं टी टेन के पाँच मैच में तिरानवे रन है, तेईस का एवरेज है। और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के पच्चीस मैच में सात सौ पच्चीस रन, छत्तीस का एवरेज, आठ विकेट है, तेईस ओवर डाल के। मतलब ये पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराता है, साथ ही साथ ये बैटिंग से कंट्रीब्यूशन करता है। तो बिल्कुल आपकी टीम में अभिषेक माथुर को लेकर के चलना है। शिवा आरसी टी टेन के छः मैच में दोस्तों तिरासी रन, बीस का एवरेज है, ठीक है। और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के चौंतीस मैच में पाँच सौ बासठ रन है, तेईस का एवरेज, दस विकेट, चालीस ओवर डाल के। मतलब वो डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में दोस्तों ये बॉलिंग भी प्रॉपर कराता था, तो बिल्कुल ये शिवा आरसी को लेना चाहो तो बिल्कुल आप लेकर के चल सकते हो, ठीक है। तो दोनों ओपनर इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद दोस्तों अर्चन वैद्य आएंगे, लेफ्ट हैंड बैट करता है। टी टेन के पाँच मैच में दोस्तों एक सौ उनसठ उनहत्तर रन है, बयालीस का एवरेज, दो विकेट, सात ओवर डाल के दोस्तों। और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के बाईस मैच में दोस्तों दो सौ बयानवे रन, चौदह का एवरेज, सत्रह विकेट है, चालीस ओवर डाल के। मतलब ये आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, एक से दो ओवर की तो बिल्कुल ये बॉलिंग करेगा दोस्तों, फिक्स है, तो आप बिल्कुल इसको लेकर के चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों विनोद चालिंद्रा आएंगे। टी टेन के दस मैच में एक सौ अट्ठावन रन, सत्रह का एवरेज है इसका। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के छत्तीस मैच में छः सौ तेईस रन, बीस का एवरेज, पाँच विकेट, तेरह ओवर डाल के। एक एवरेज प्लेयर है, लेना चाहो तो ले सकते हो, वरना ड्रॉप करने का रिस्क भी ले सकते हो, ठीक है। मनोज तोमर आएंगे टी टेन के आठ मैच में इक्यावन रन है, पच्चीस का एवरेज है, ठीक है, आठ विकेट इसके नाम, पंद्रह ओवर डाल के। तो दोस्तों ये दो ओवर की तो बॉलिंग कराएगा ही, बैटिंग से अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन करे या ना करे लेकिन बॉलिंग करेगा ही, फिक्स है इसका। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर बाईस मैच में दोस्तों चार सौ छप्पन रन है, चौबीस का एवरेज, बीस विकेट इसके नाम है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अच्छा खासा ओवर टी ट्वेंटी में भी कराया है, तो मतलब दो ओवर की बॉलिंग इसकी फिक्स है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कौशिक वेट्स आएंगे टी टेन के नौ मैच में पचासी रन, जीरो विकेट, ठीक है, उतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं है, ड्रॉप करके चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों डेनियल कुम्पति हैं, टी टेन के दो मैच में एक विकेट चार ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के नौ मैच में दोस्तों ग्यारह विकेट इसके नाम है, अट्ठाईस ओवर डाल के, मतलब ये दो ओवर की बॉलिंग फिक्स कराएगा, ठीक है, लेफ्ट आर्म स्लो बॉलिंग कराएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। राकेश कुमार टी टेन के दो मैच में एक विकेट चार ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के दोस्तों छब्बीस मैच में सैंतालीस विकेट इसके नाम है, इक्यानवे ओवर डाल के, मतलब अच्छा खासा रिकॉर्ड ये रखता है राकेश कुमार, ठीक है, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चलिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों वाई पैरालथ हैं और डोमेस्टिक टी टेन के दस, दो मैच में तीन विकेट चार ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के आठ मैच में सात विकेट इसके नाम है, सत्ताईस ओवर डाल के, मतलब पूरा पूरा बॉलिंग ये भी कराते हुए दिख सकता है। बॉलर काफ़ी अच्छे हैं यहाँ के, ठीक है। ए उपाध्याय हैं दोस्तों, टी टेन के छः मैच में पाँच विकेट ग्यारह ओवर डाल के, और डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के चौबीस मैच में उनतालीस विकेट है चौरासी ओवर डाल के, मतलब ये भी पूरा पूरा आपको दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेगा। यहाँ से दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ आप लोग को तो अभिषेक माथुर को लेकर के चल सकते हो, शिवा आरसी को लेकर के अपनी टीम में जा सकते हो, अर्चन वैद्या को अपनी टीम में ले सकते हो। नीचे से दोस्तों मनोज तोमर को अपनी टीम में ट्राई करके चलना, ठीक है। और फिर दोस्तों यहाँ नीचे से आप लेना चाहो तो डैनियल कुंपति को ले सकते हो, और राकेश कुमार हैं, वाई पैरालथ हैं, ए उपाध्याय हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, इनको आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बाकी दोस्तों बेंच के प्लेयर्स आप देख सकते हो, यहाँ पे सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड आपको यहाँ पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो ध्यान से इनके रिकॉर्ड आप देख लीजिए, मैं धीरे धीरे स्क्रॉल कर ले रहा हूँ, ठीक है। सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर्स की, तो अभिषेक उपाध्याय और ए पैरालथ और दोस्तों यहाँ पे राकेश कुमार बॉलिंग करते दिखेंगे स्टार्टिंग के ओवर्स में। डेथ ओवर्स में मनोज तोमर और ए उपाध्याय बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं टीम ALZ के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों इनकी टीम से ओपन करने चाहिए इस्माइल जिया और उनके साथ दोस्तों Z Niazi most probably open करने चाहिए। बाकी फाइनल बैटिंग लाइनअप मैं आपको टॉस के बाद दे दूंगा, ठीक है। इस्माइल जिया का टी टेन के दोस्तों उनचास मैच में दो सौ बासठ रन ग्यारह का एवरेज है। डोमेस्टिक टी टेन के अंदर दोस्तों तेईस मैच में तीन सौ चालीस रन बाईस का एवरेज है, मतलब एक ठीक ठाक एवरेज का प्लेयर है, इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर ओपनिंग करने आएगा तो बिल्कुल अपनी टीम में लेकर के चलना है। जेड नियाजी एवरेज प्लेयर है, उतना अच्छा खासा रिकॉर्ड है नहीं इसका, लेकिन विकेट कीपिंग कराएगा तो वहाँ से कुछ पॉइंट देने का दमखम रखता है, तो बिल्कुल आप लेकर के चल सकते हो। उसके बाद दोस्तों आएंगे आजम खलील, टी टेन के सड़सठ मैच में दोस्तों एक हज़ार सत्ताईस रन, बीस का एवरेज है, चौंसठ विकेट इसके नाम है। दो ओवर की बॉलिंग तो इसका फिक्स मान लो, प्लेयर काफ़ी ज़्यादा शानदार है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, बिल्कुल इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। उसके बाद आएंगे दोस्तों जिया अलोजई हैं, टी टेन के छत्तीस मैच में तीन सौ छप्पन रन इसके नाम है, सत्रह का एवरेज है बंदे का, तैंतीस विकेट अट्ठावन ओवर डाल के, मतलब ये पूरा पूरा बॉलिंग कराएगा, अपना दो ओवर का पूरा स्पेल डालेगा, साथ ही दोस्तों बैटिंग से कंट्रीब्यूशन कर सकता है। उसके बाद शाहिद अली हैं, टी टेन के तीस मैच में दो सौ अट्ठाईस रन, आठ का एवरेज, चार विकेट चार ओवर डाल के, एवरेज प्लेयर है, ड्रॉप करना चाहो तो करके चल सकते हो, बैटिंग बॉलिंग से भी नॉर्मल इसका परफॉर्मेंस रहा है। समी खलील है, टी टेन के चवालीस मैच में दोस्तों नौ विकेट बीस ओवर डाल के है, प्लेयर ठीक ठाक है, शानदार है, बिल्कुल लेना चाहो तो ले करके चल सकते हो, लेकिन दोस्तों नीचे बैटिंग करने आए तो इसको भी ड्रॉप कर सकते हो आप लोग, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बासिर साहेबी हैं, राइट हैंड बैट करता है, टी टेन के दस मैच में अठहत्तर रन है, उतना अच्छा खासा एवरेज नहीं है, ड्रॉप करके चलना, ठीक है। और उसके बाद फारिद खान है, एक मैच में did not bat रहा था दोस्तों, बॉलिंग कर सकता है ये, खेले तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि एक मैच से किसी को जज नहीं किया जा सकता, अच्छा प्लेयर है ख़राब प्लेयर, ठीक है। और इसकी तो बैटिंग भी नहीं आई ना बॉलिंग, तो देख लीजिएगा प्लेयर ठीक ठाक कर ले तो। क्यू मीर अफजल है, right hand bat right arm medium bowling, T ten के इक्यावन मैच में दो सौ अट्ठाईस रन चौंतीस विकेट इसके नाम, प्लेयर ठीक ठाक है, तिहत्तर ओवर डाला था, ठीक है, मतलब अपना पूरा पूरा दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए दिखेगा ये आपको, आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। लेमर मोमेंट है, right hand bat left arm fast bowling कराता है, टी टेन के अड़तीस मैच में उनतीस विकेट इसके नाम है, इकसठ ओवर डाल के, मतलब ये दो ओवर की बॉलिंग आपको कराता हुआ दिखेगा लेमर मोमेंट, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा। Kamran Rashid right arm fast bowling करता है, टी टेन के नौ मैच में ग्यारह विकेट अट्ठारह ओवर डाल के, बिल्कुल आपको अपनी टीम में ट्राई करना है इसको, ठीक है। अभी के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो इस्माइल जिया है और दोस्तों आज़म खलील है, जिया अलोजाई यहाँ से इंपॉर्टेंट है। नीचे से आप लेना चाहो तो दोस्तों बॉलिंग से लीजिए, क्यू मीर अफजल, लेमर मोमेंट है, कामरान राशिद इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी दोस्तों बेंच के प्लेयर आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, सारे बेंच में भी ठीक ठाक ही प्लेयर हैं, अगर इनके रिकॉर्ड आपको देखना है तो आप यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। इनमें से कोई भी खेलेगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। मोहम्मद कथलक खेलता है तो देख सकते हो, बेहतरीन रिकॉर्ड है इसका, बिल्कुल आप लेकर के चलना टीम में, ठीक है। दोस्तों देख लीजिए सारा रिकॉर्ड यहाँ पे, ताकि आप लोग को समझ में आ जाए। स्टार्टिंग ओवर की बात करें तो कामरान राशिद, लेमर मोमन, आजम खलील करते दिखेंगे। डेथ के ओवर्स में लेमर मोमन, क्यू मीर अफजल बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया प्लेयर के स्टेट्स के बारे में बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से आईजिया इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। अभिषेक माथुर का सिलेक्शन रेट बहुत कम है, लेकिन दोस्तों ये ओपन करने के लिए आ सकता है, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चलना, मैं तो अपनी टीम में बिल्कुल लेकर के चलूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो इम्पोर्टेंट प्लेयर हैं, ठीक है, आपको बता दूँ, राजेश लाल का रिकॉर्ड दोस्तों मतलब अच्छा तो है, लेकिन ये खेलने के बहुत कम चांस है इसके, ठीक है। तो मैं इसको अभी के लिए लिया नहीं हूँ, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों वी चालिंद्र हैं, अच्छे प्लेयर्स, और यहाँ पे लेना चाहो तो कौशिक वेट्स हैं, ठीक ठाक प्लेयर हैं, लेने के लिए ले सकते हो इनको भी। लेकिन दोस्तों मुझे यहाँ से जो इम्पोर्टेंट प्लेयर लग रहे हैं वेट्स, और उनको लूँगा। खलील को दोस्तों मैं अभी नहीं ले रहा हूँ, सामी खलील हैं और इनके एक और भी हैं यहाँ पे आजम खलील। तो दोस्तों अलग अलग दोनों खलील हैं, तो अभी के लिए दोस्तों मैं वेट्स को यहाँ से लिया हूँ, ठीक है। और मैं सीधे आ गया हूँ ऑलराउंडर सेक्शन, तो मनोज तोमर इंपॉर्टेंट है, के पंचल यहाँ से इंपॉर्टेंट है, आजम खलील इंपॉर्टेंट है, अल्लोजाई इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इम्पोर्ट या फिर यहाँ से क्यूमीर अफजल है, और यहाँ से दोस्तों आप लेना चाहो तो शिवा आरसी को लेकर के चल सकते हो। बहुत कम सिलेक्शन है, लेकिन दोस्तों ये ओपनिंग में आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएगा, ठीक है। आप बैटिंग भी करते हुए दिख सकता है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा दोस्तों। तो अभी आ जाते हैं सीधे अपन बॉलिंग सेक्शन में, और बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों यहाँ से राकेश कुमार इंपॉर्टेंट है, काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड थे इनका, और लेमर मोमेंट इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये मेरी एक डेमो टीम है, फाइनल टीम मैं आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना इंपॉर्टेंट है आप लोग को। टेलीग्राम को ज्वाइन करोगे तो आपको मेरी फाइनल टीम दिखेगी। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मनोज तोमर है, ठीक है, आजम खलील है यहाँ से कैप्टन वाइस कैप्टन, जेड अल्लोजाई हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो दोस्तों ये तीन जो मेन कैप्टन वाइस कैप्टन है यही है, इन्हीं में रोटेट करना है आप लोग को। बाकी फाइनल टीम में दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.